आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे होंगे जिन लोगों को करेला खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं है, तो चिंता मत कीजिए, आज की वीडियो में आप लोगों के लिए ऐसी रेसिपी लेकर के आई हूँ कि अगर आप लोग इस तरीके से करेले को बनाओगे तो बिल्कुल भी कड़वा नहीं लगेगा। तो चलिए आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। तो हेलो दोस्तों, मैं हूं दीपिका, jayashfamilykitchen में आप सभी का स्वागत है। हमने इधर पे ले लिया है करेले, तो मैंने आधा किलो करेला ले लिया है। आप अपने पसंद के अनुसार क्वांटिटी में कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो चलिए अब हम करेला को काटते हैं। तो हमने इधर पे चॉपिंग बोर्ड ले लिया है। तो अब हमें करेला ले लेना है और उसके आगे पीछे का हिस्सा हमें काट करके अलग कर देना है। और हमें सिंपली जिस तरीके से हम काटते हैं करेला उसी तरीके से काट लेंगे, गोल शेप में इस तरीके से। ना ही हम ज़्यादा मोटा काटेंगे ना ही ज़्यादा पतला काटेंगे, एकदम मीडियम सा काट करके हम इसे तैयार करेंगे। अब आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे होंगे जिन लोगों को इसके बीज खाना पसंद नहीं है, तो कोई बात नहीं, आप बीज को अलग कर दीजिए। तो जो टाइट बीज होते हैं आप उसे निकाल करके अलग कर सकते हैं, तो खाने के टाइम पे ये नहीं फंसेंगे। और अगर आपको सॉफ्ट बीज पसंद है तो आप उन्हें रख सकते हैं। तो मैं भी ऐसा ही करूँगी। मैंने काट लिया है करेले को, तब हम इससे बीज बाहर निकाल देंगे क्योंकि ये काफ़ी टाइट बीज हैं और ये दांतों में फंसते हैं, इसलिए हम इसे निकाल देंगे। और खाने के टाइम पे अगर ये दांतों में आए तो हमें चिढ़ होती है, इसलिए हम अभी ही इसे निकाल देंगे। तो देखिए हमने सारे करेले काट लिए हैं। तो हमें क्या करना है, हमें ले लेना है नमक। तो हमने इधर पे एक से डेढ़ चम्मच नमक डाल देना है। साथ में मैंने ले लिया है आधा नींबू। तो ये बड़ा नींबू है इसलिए इसमें काफ़ी सारा रस है, तो आधे नींबू से काम चल जाएगा। तो हमें नींबू का रस डाल देना है। अब हमें करेले को अच्छे से मिला लेना है, अच्छे से टॉस कर लेना है इस तरीके से। तो सारा नमक और नींबू जो है करेले में अच्छे से मिक्स हो जाएगा। तो इससे क्या होगा कि हम करेले को आधे घंटे के लिए ना ढक करके रख देंगे। यदि आपके पास ज़्यादा टाइम है तो आप उसे एक घंटे के लिए रख दीजिए, यदि जल्दी है तो आधा घंटा काफ़ी है। तो हम इसे ढक करके रख देंगे तो इससे जो पानी है वो रिलीज हो जाएगा, इसका कड़वापन निकल जाएगा। तो देखिए हमने इसे आधे घंटे रख दिया था और इससे पानी रिलीज हो चुका है। तो देखिए मैं अभी दिखाती हूँ कि इसने काफ़ी सारा पानी छोड़ दिया है। तो देखिए करेले को हमने पहले ही धो लिया था, लेकिन अब हम इसे फिर से धो लेंगे। तो हमें ले लेना है पानी, पानी डालेंगे हम करेले में और इसे हम अच्छे से मसल मसल करके धो लेंगे। तो हमें बहुत ज़्यादा भी नहीं मसलना है कि बहुत ताकत लगा करके इसे मसलना है, नहीं, हमें हल्के हाथों से इसे इस तरीके से करना है। उसके बाद हम इसका जो पानी है उसे हम निचोड़ करके अलग करेंगे ताकि इसमें जो भी कड़वाहट है वो निकल जाए। तो हमें किस तरीके से निचोड़ना है वो भी मैं आप लोगों को बता देती हूँ। तो कुछ इस तरह से हमें इसका पानी निचोड़ करके अलग कर देना है।
तो हमें सारे के सारे करेले को इसी तरीके से धो करके अच्छे से इसका जो पानी है उसे निचोड़ लेना है। तो इससे क्या होगा कि इसमें जो भी कड़वाहट है वो आसानी से बाहर निकल जाएगी। तो चलिए हम सारे करेले को इसी तरीके से धो करके अच्छे से साफ़ कर लेते हैं। धुलने के बाद हम चलते हैं चूल्हे की तरफ। तो हमने इधर पे एक भगोनी चढ़ा दिया है चूल्हे पर, इसमें हम पानी डालते हैं और पानी के साथ में हम ले लेंगे जो हमने नींबू डाला था आ, करेले में, उसका जो छिलका बचा हुआ है हम वो डाल देंगे इसमें, क्योंकि ये एल्यूमिनियम का बर्तन है और इसमें पानी उबालने में दाग बन जाते हैं, इसलिए काली पड़ जाती है ना भगोनी, इसलिए हम इसमें नींबू डाल दिए हैं। और करेले को डाल देंगे पानी गर्म होने के बाद और इसे हम अच्छे से आठ से दस मिनट अच्छे से बॉईल कर लेंगे ताकि करेला अच्छे से बॉईल हो जाए। तो हमें सिक्सटी सेवेंटी परसेंट करेले को बॉईल कर लेना है। तो ढककर हम इसे बॉईल कर लेते हैं। तो देखिए करेले को हमने बॉईल कर लिया है, तो हम इसे चेक कर लेते हैं। और ये करेला सिक्सटी सेवेंटी परसेंट पक चुका है, तो हम इसे स्टैनर की हेल्प से छान लेते हैं। इसका जो पानी है उसे हम निकाल देते हैं, करेला को अलग कर लेते हैं। तो चलिए स्टैनर से हम इसे छान लेते हैं। तो करेले का जो पानी है उसे हमें फेंक देना है और जो ये नींबू का छिलका है उसे हमें अलग कर देना है। और अब हमें ले लेना है एक मिक्सर जार। तो मैंने इधर पे ले लिया है दो मीडियम साइज़ की प्याज, जिससे मैंने रफली चॉप कर लिया है। और हम कुछ खड़े मसाले ले लेंगे इधर पे। तो चलिए आगे देख लेते हैं हमें कि कौन-कौन से मसाले हमने ले लिए हैं। तो ये देखिए ये रहे मसाले। तो यहाँ पर मैंने एक गांठ लहसुन ले लिया है, एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, थोड़ा सा जावित्री का फूल लिया है, एक दालचीनी का टुकड़ा ले लिया है, तीन चार लौंग ली है, आठ दस काली मिर्च ले लिया है, एक साबुत लाल मिर्च ले लिया है जो तीखी नहीं है, कम तीखी है, और एक तेज़पत्ता ले लिया है, दो टेबल स्पून मैंने ले लिया है साबुत धनिया। तो सारा का सारा मसाला हमें डाल देना है मिक्सर जार में। तो एक एक करके हम सारे मसाले डाल देते हैं जार में और इसे हम पीस लेते हैं, एक फाइन सा पेस्ट बना लेते हैं। तो अगर आपको ज़रूरत पड़ती है तो आप इसमें पानी थोड़ा सा ऐड कर लीजिए और इसका एक फाइन सा पेस्ट बना करके तैयार कर लीजिए।
तो ये देखिए हमने इसे पीस लिया है। तो चलिए अब हम चलते हैं चूल्हे की तरफ। चूल्हे पर हम चढ़ा देते हैं कढ़ाई और हमें ले लेना है तेल। तो आप कोई सा भी तेल ले सकते हैं, मैंने इधर पे सरसों का तेल ले लिया है। तो हमें तेल थोड़ा सा ज़्यादा ले लेना है। तो चार से पाँच बड़े चम्मच हमने तेल ले लिया है। तेल को हम अच्छे से गर्म होने देते हैं। तेल गर्म होने के बाद हमें डाल देना है बॉइल्ड करेले और इन्हें हम अच्छे से चलाते हुए फ्राई कर लेंगे। तो देखिए हमें करेले को अच्छे से लाल होने तक फ्राई कर लेना है। तो देखिए इस तरीके से काफ़ी कलर चेंज हो गया है, लाल से हो गए हैं। तो अब हम इन्हें निकाल लेते हैं बाहर। तो हमें सारे के सारे करेले को इसी तरीके से फ्राई कर लेना है। इस तरीके से बनाएंगे ना आप करेले तो आपको कभी भी ये कड़वे नहीं लगेंगे, बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होते हैं। तो चलिए सारे करेले हमने फ्राई कर लिए हैं। अब हमें सेम कढ़ाई ले लेनी है, उसमें हम डाल देते हैं दो तेज पत्ते और एक बड़ी इलायची और इसे हम अच्छे से चटकने देते हैं। उसके बाद जो हमने पेस्ट बना करके रखा हुआ है प्याज का, हमें वो डाल देना है। तो हमें इस मसाले को अच्छे से ऑयल छोड़ने तक पका लेना है। एकदम धीमी आंच में हम इसे ढक करके अच्छे से पका लेंगे। तो मसाले को पहले हम अच्छे से तेल में मिला लेते हैं। उसके बाद हम कुछ मसाले ऐड कर देंगे। हमने सारे मसाले तो ले लिए हैं, लेकिन हमने अभी नमक और हल्दी पाउडर नहीं डाला है। तो हम इसमें नमक और हल्दी पाउडर ऐड कर देते हैं। उसके बाद हम मसाले को अच्छे से ऑयल छोड़ने तक पका लेंगे। तो मसाले को अच्छे से भूनना बहुत ज़रूरी है। मसाला एक भी कच्चा नहीं होना चाहिए, नहीं तो इसमें अच्छे फ्लेवर नहीं आएंगे। तो इसलिए हमें मसाले को अच्छे से भून लेना है। तो देखिए मसाले ने ऑयल छोड़ दिया है और मसाला भी अच्छे से भुन गया है। तो बढ़िया से ये हमारा मसाला बन करके तैयार है। एक बढ़िया सी खुशबू भी मसाले से आ रही है। तो हमने जो करेले को फ्राई करके रखा हुआ है हमें वो डाल देना है और हमें इसे अच्छे से मिला लेना है। लेकिन आप लोग इसे चलाते वक्त एक बात का ध्यान रखिए कि हमें इसे ढकना नहीं है, हम इसे खुला ही पकाएंगे। तो हमें दो से तीन मिनट अच्छे से मिक्स कर लेना है। उसके बाद हम इसे दो से तीन मिनट अच्छे से पका लेंगे। तो हमें इसे चलाते हुए अच्छे से पका लेना है और इस बात का खास ध्यान रखिए कि हमें इसे ढकना नहीं है, हम इसे खुला ही पकाएंगे। तो बस हमारे करेले बन करके तैयार हो गए हैं। तो अब हम डाल देते हैं इसमें कटा हुआ हरा धनिया। अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। तो ये हमारी karela ki recipe जो है एकदम तैयार है। तो आप लोग इसे रोटी पराठे के साथ खाकर एंजॉय कीजिए। तो आप लोग भी इस तरीके से घर पर करेला बना करके खा सकते हैं, एक भी कड़वे नहीं लगते हैं। ये मेरी गारंटी है कि आपको कड़वा नहीं लगेगा एक भी।
तो आप लोग इसे घर पर बनाइए, खाइए और इन्जॉय कीजिए। यदि आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिए और जिन लोगों ने मेरे चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जिन लोगों ने पहले से कर रखा है तो उनको मेरी तरफ से दिल से धन्यवाद। तो चलिए मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। आप लोग भी हेल्दी रहिए, हेल्दी खाइए और मस्त रहिए। तो चलिए मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।